मेरा नाम है साथ और आप सबका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में आज मैं हूँ पूना में और आपके लिए और एक फूट ब्लोग लेके आया हूँ यह बहुत ही अच्छा वीडियो बनने वाला है क्योंकि अभी मैं जो आया हूँ एक प्रॉपर अफगान रेस्टोरें यहाँ पर सारी जो चीजे हैं जो भी काबुली पुलाव हो गया शोरुबा हो गया सूप हो गया वो सारी चीजे यहाँ पर मिलती है तो हमें किसी ने रेकमेंट किया था इसके लिए हम यहाँ पर आये हैं और यहाँ के जो लोग जो चला रहे वो प्रॉपर अफगानी ओवी अपने भाई यहां पर बनाएंगे तो देखतें क्या बनता है यहां की रोती का साइज भी अगर देखो गे किता पड़ाह आप देख सकते हो इसको क्या बलते है और वह स्चाहिं स्टुठी बड़ी साइज आप से आप देख लो यहां और अभी यह क्या बना रहे हो यह है अफगानी नान यहाँ पर आप देख सकते हो यह तंदूर आइटम बन रहा है भी एक चिकन बन रहा है और यह भी चिकन है यह अल्फाहम है ना अल्फाहम चिकन हमने जो भी ओडर गया तो सारी चीज़े आ गई है है कि का सबसे पहले किया है यह सूख की ही पौनिटी भी अच्छी है यह आप देख सकते हो और मटन की पीसेज भी अच्छ दाले गए इसमें इसको यह लोग बोलते हैं यकनी हम लोग सूख बोलते हैं इसको यह लोग वोलते हैं यकनी tapping के लिए टेस्ट करके देखते हैं इसमें कोरियंडर दिख रहा है मटन है अच्छा खासा मटन है एकदम लाइट श्पाइसी बिल्कुल भी नहीं है और फ्लीवर्स तो इत्या अच्छे आरे इसमें मटन का पीस लेके देखते हैं अच्छा लगाई है अच्छा लगाई है नेक्स्ट है हमने मंगाया चाप चाप के साथ अच्छा प्याज और तकड़ी है और यह मिलता है चटनी अच्छा गार्लिक और टोमेटो उसकी यह चटनी अच्छा अच्छा अच्छे से मटन कल चुका है ना यह आप देख सकते हो अच्छा अच्छा तंदूर भी हो गया यह बहुत ही मस्टेस्स आ रही है चटनी के साथ यह आप देख सकते हो यह काबुली पुलाव और यह अफगान का बहुत ही फेवरिट डिश है इसको हम अभी टेस्स करके देखेंगे इसे राइस भी काफी सॉफ्ट है इसमें गाजर है और आप देख सकते हो यह आपर बिरिस्ता भी है उससे काफी है ना स्वीट हो गया यह राइस काबुली पुलाव के साथ कि ग्रेवी भी आती है और यह है राजमा ग्रेवी तो एक बार यह ट्राइगर करके देखते हैं इसके साथ ट्राइब करते हैं इसके साथ खाई है तो सुईटनेस थोड़ा हड़ जाता है अगर इसी खाई है तो सुईट लगता है तो यह भी अच्छा है पेस्ट अच्छा है और यह फाइनल डिश यह आपने मंगा यह चिकन मंग दी तो आप देख सकते हो यह आपर इस चटनी मैंने आपको पहले अधाई थी गार्लिक और टमाड़ो की चटनी है और यह है मेओ थोड़ा अलग है और यह चिकन का पीस आता है इसमें और इत्सारी राइस अगर इस इतना सॉफ्ट यह ऐसे ही तूट रही है कि यह देखो आप देख सकते हैं कि तो सॉफ्ट है अब यह राइस के साथ लेते हैं आप आप राइस में बहुत अच्छे फ्लेवर आरे एकदम प्लेन राइस है बट फ्लेवर बहुत जबर्दरस आ रहे हैं चिकन भी एकदम माइल्ड है कि इस पाइसी बिल्कुल नहीं है सारे बच्चे हो गया है जो कि होगा सब लोग खा सकते हाराम से इस मेयो के साथ इस मेयो भी थोड़ा लग है काली का टेस्ट बहुत ज्यादा आ रहा है इसमें और टॉमाइटो की जो चटनी है बहुत स्पाइसी है पूरा खाना भी फिनिश हो चुका है आप देख सकते हैं अपर सारी चीज़े खतम सबसे पहले सूप जो हमने पिया था बहुत टेस्टी था अगर आप यहां पर आते हो तो जरूर पाई करना बहुत अच्छा सुपता बहुत मजा आगी पीए और मुझे यहां की मंदी बहुत अच्छी लगी क्योंकि जो राइस में जो फ्लेवर आ रहा था अच्छा गरम मसाले का जो भी फ्लेवर था बहुत बहुत अच्छा रहा था तो फॉर्स्ट इस सूप सेकेंड इस मंदी बहुत टेस्टी था इफ यू वांट ट्राइ काबूली तो आग ट्राइ कर सकते हो थोड़ा स्वीट हो जाता है काबूली बटो ग्रीवी राजमा की जो ग्रीवी आती है उससे थोड़ा सेटल हो जाता है बट यह दू आइटम थे मुझे बहुत अच्छे लगे तो चलिए दिनर तो बहुत नेक्स वीडियो में तक तक के लिए बाई बाई टेक केर तो